हेलो स्टूडेंट, आज हम देखने वाले हैं ऑप्थेल्मोलॉजी के अंदर Pterygium डिजीज़ को। Pterygium क्या होता है उसको समझते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं इसकी डेफिनेशन को। Triangular wing shaped fold of conjunctiva which invades Bowman membranes and superficial stroma of cornea in palpebral aperture. अब इसका मतलब क्या होता है, तो जो Pterygium होता है ट्रायंगुलर विंग शेप फोल्ड होता है किसका, कंजक्टिवा का, ठीक है। विच इन्वेट्स, जो कहाँ तक फैला होता है, बोमन्स मेम्ब्रेन तक, और जो कॉर्निया का सुपरफिशियल स्ट्रोमा होता है वहाँ तक फैला होता है, किसके अंदर, पाल्पेब्रल एपरेचर के अंदर। तो क्या बोल रहा हूँ मैं, ये ट्रायंगुलर विंग शेप फोल्ड है कंजक्टिवा का, जैसा कि आपको डायग्राम में दिख रहा होगा। अब ये कहाँ तक फैला रहता है, तो देखिए सबसे पहले इसको समझने के लिए हमें कॉर्निया की लेयर को समझना पड़ेगा। देखिए आप डायग्राम के अंदर देख पा रहे होंगे कि कॉर्निया की जो लेयर होती है, सबसे पहले बाहरी बाहर की लेयर जो लाइट ब्लू कलर से दिखा रखी है एपिथेलियम होती है, उसके जस्ट अंदर थोड़ा पर्पल कलर की बोमन्स लेयर होती है, और बीच में जो एक ब्रॉड लेयर है, ठीक है, जो थोड़ी मोटी लेयर है वो होती है स्ट्रोमा। देन ग्रीन कलर से डेसमेंट और ऑरेंज कलर से एंडोथीलियल शो की गई है। तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि कहाँ तक इन्वेट्स होता है, बोमन मेम्ब्रेन तक, जो पर्पल कलर की लेयर हमको दिख रही है वहाँ तक, और सुपरफिशियल स्ट्रोमा ऑफ कॉर्निया, ठीक है, तो जो स्ट्रोमा है उसकी सुपरफिशियल जो एरिया है, सुपरफिशियल जो लेयर है वहाँ तक वो देखने को मिलेगा। तो क्या है Pterygium, Pterygium क्या है, triangular wing shaped fold of conjunctiva which invades Bowman's membrane and superficial stroma of cornea in palpebral aperture. तो इस तरह से इसकी डेफिनेशन होती है। तो आसान है, बहुत ही सिंपल है, बड़ी आसानी से आपको याद हो जाएगी। आगे बात करें कि भाई इसकी इटियोलॉजी कैसी होती है, कि आखिरकार Pterygium होता क्यों है। तो Pterygium जो होता है वो होता है, इसके अंदर सबसे मोस्ट कॉमन कारण होता है एक्सपोजर टू यूवी लाइट, ठीक है, एक्सपोजर टू यूवी लाइट या एक्सपोजर टू यूवी रेज, ठीक है, जो अल्ट्रावायलेट रेज रहती है वो यदि आंखों के अंदर ज़्यादा जाएगी तो यहाँ पर Pterygium देखने को मिल सकता है। सेकंड देखिए, मोस्ट कॉमन और किसके अंदर देखने को मिलता है, ऐसे लोगों में होगा जो ड्राई और डस्टी वेदर में ज़्यादा रहते हैं, ठीक है, ऐसे लोगों में ज़्यादा होगा जो क्या करते हैं, ड्राई और डस्टी वेदर में ज़्यादा रहते हैं। अब ड्राई डस्टी वेदर मतलब कि भाई जहाँ ज़्यादा जो शुष्क एरिया होगा, ज़्यादा जो सूखा एरिया होगा, जहाँ पर गर्मी ज़्यादा होगी और जहाँ पर धूल धुआं ज़्यादा होगा, वहाँ के लोगों को Pterygium देखने को ज़्यादा मिलेगा। तो भैया कारण, सबसे पहला कारण तो ये है कि एक्सपोजर टू यूवी लाइट, और सेकेंड वन किसको होगा, ऐसे लोगों को होगा जो ड्राई और डस्टी वेदर में ज़्यादा रहते हैं।
एक और होता है इसका age risk increase with age. तो यहाँ पर एज रिस्क भी होता है कि जैसे जैसे उम्र ज़्यादा होती जाएगी उनके अंदर Pterygium होने के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। तो आसान है, क्या है pterygium? Triangular wing shape fold होता है कंजक्टिवा का, जो कहाँ तक फैला होता है? कॉर्निया की बोमन्स मेम्ब्रेन तक, और कॉर्निया के जो सुपरफिशियल स्ट्रोमा लेयर होती है वहाँ तक फैला होता है। किसके अंदर? पाल्पेब्रल एपरेचर के अंदर। होता क्यों है? एक्सपोजर टू यूवी लाइट, ठीक है, आंखों के अल्ट्रावायलेट रेज के संपर्क में आने से। सेकंड वन, ऐसे लोगों को ज़्यादा होगा जो ड्राई और डस्टी वेदर में ज़्यादा रहते हैं, और जैसे जैसे एज बढ़ेगी तो वहाँ पर जो Pterygium होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। आगे देखिए इसके क्लिनिकल फीचर्स को समझते हैं। तो क्लिनिकल फीचर्स बहुत ही आसान है। यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं अपन सिम्टम। सिम्टम के अंदर क्या होता है? यूजुअली सिम्टमलेस, ठीक है। अब ऐसा समझो कि आँख के अंदर एक झिल्ली बन चुकी है तो वो कभी-कभी क्या करती है, कोई भी सिम्टम को कोज नहीं करती, ठीक है, आँख के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं करती। तो ये यूजुअली सामान्यतः सिम्टमलेस होती है, कोई भी सिम्टम इसके अंदर नहीं होते। लेकिन there is a cosmetic disfigurement, ठीक है, इसके अंदर क्या होता है, कॉस्मेटिक डिसफिगरमेंट देखने को मिल सकता है, ठीक है। किसी भी व्यक्ति को यदि Pterygium हो गया, हो गया है तो वो क्या करता है, उसकी ब्यूटी को कम करता है, ठीक है, उसकी सुंदरता को कम करता है, क्योंकि आंख के अंदर एक एबनॉर्मल ग्रोथ हो चुकी है। तो ये क्या है, एक तरह का कॉस्मेटिक डिसफिगरमेंट भी है। यहाँ पर डिप्लोपिया देखने को मिल सकता है। डिप्लोपिया का मतलब होता है डबल विजन, ठीक है। कोई व्यक्ति जिसको Pterygium है वो किसी वस्तु को देखेगा तो वो वस्तु उसको दो दो दिखाई देगी, ठीक है, इसको बोलते हैं डिप्लोपिया, ठीक है। आगे बात करें तो इरिटेशन होना, डिस्कम्फर्ट होना, लेक्राइमेशन होना, ये तो सभी के अंदर आ ही रहा है। साथ ही साथ विजन ऑब्स्ट्रक्शन भी हो सकता है, ठीक है, व्यक्ति कंप्लीटली देखने में असमर्थ भी हो सकता है कभी कभी यदि Pterygium की ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो जाए तो, ठीक है। तो सामान्य से सिम्टम है यहाँ पर। पहले तो अपन बोल रहे हैं कि सामान्यतः कैसा हो सकता है, सिम्टम लेस हो सकता है। ये कैसा है, कॉस्मेटिक डिसफिगरमेंट है, जो क्या करता है, किसी भी व्यक्ति की सुंदरता को कम कर सकता है। Diplopia means double vision, irritation, discomfort, lacrimation, और कभी-कभी यदि ज़्यादा ग्रोथ कर जाएगा तो वहाँ पर विजन ऑब्स्ट्रक्शन भी हमको देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट देखिए साइन। साइन के अंदर क्या देखने को मिलेगा, तो सामने ही दिख रहा है अपनों को क्या है, ट्रायंगुलर फोल्ड दिख रहा है। तो कैसा है, ट्रायंगुलर विंग शेप्ड फोल्ड है, ठीक है। वो कैसा है, ट्रायंगुलर विंग शेप्ड फोल्ड है किसका, कंजक्टिवा का, जो कहाँ दिख रहा है, आई के अंदर। तो लिखना है साइन के अंदर triangular wing shaped fold of conjunctiva seen in eye, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर कॉर्नियल ओपेसिटी भी देखने को मिल सकती है। कॉर्नियल ओपेसिटी क्यों देखने को मिल रही है, क्योंकि देखिए वहां पर जो फोल्ड बना है वो एक तरह से क्या कर रहा है, प्यूपिल मार्जिन को कवर करेगा, तो वहां पर थोड़ा ब्लर विजन भी हमें देखने को मिल सकता है या फिर धुंधलापन भी देखने को मिल सकता है, तो उसे हम कॉर्नियल ओपेसिटी भी बोल सकते हैं, या फिर यूं लिख सकते हैं कि कॉर्नियल ओपेसिटी में भी प्रेजेंट हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, ठीक है।
आगे देखिए नेक्स्ट है इसके टाइप्स को समझ लेते हैं। तो टाइप्स इसके दो प्रकार के होते हैं, प्रोग्रेसिव Pterygium और रिग्रेसिव Pterygium. ठीक है, दो प्रकार के Pterygium होते हैं, प्रोग्रेसिव Pterygium और रिग्रेसिव Pterygium. ठीक है, प्रोग्रेसिव का मतलब ऐसा नाम से समझ लीजिए, प्रोग्रेस मतलब जो बढ़ता चला जाए, रिग्रेसिव मतलब जो घटता चला जाए, उसी के बेस पे इसको नाम दिया है। तो यहाँ पर प्रोग्रेसिव Pterygium के अंदर लिखना है कि कैसा होता है, थिक होता है, ठीक है, थोड़ा मोटा होता है, फ्लेशी होता है मीन्स थोड़ा मांसल होता है, ठीक है, इसके अंदर रिच वेस्कुलरिटी होती है, ठीक है, रिच वेस्कुलरिटी होती है, यहाँ पर ब्लड सप्लाई ज़्यादा होती है। आगे बात करें तो ग्रेजुअली इंक्रीज इन साइज, तो अभी मैंने बताया कि प्रोग्रेसिव का मतलब क्या, जो समय के साथ बढ़ता चला जाए, ग्रेजुअली इंक्रीज इन साइज, और कभी-कभी प्यूपिलरी एरिया को कवर भी कर लेता है। तो कभी-कभी जो प्यूपिल मार्जिन है उस एरिया को भी कवर करके कभी-कभी विजन ऑब्स्ट्रक्शन भी करता है ये। तो बहुत ही सिंपल है, प्रोग्रेसिव कैसा है, थिक है, थोड़ा मोटा है, फ्लेशी मतलब मांसल है, रिच वेस्कुलरिटी है मीन्स ब्लड सप्लाई ज़्यादा है, और gradually increase in size means इसकी साइज बढ़ती चली जाती है, और कभी-कभी ये प्यूपिलरी एरिया को कवर भी कर सकता है। ठीक है, आगे देखते हैं रिग्रेसिव। तो प्रोग्रेसिव का जस्ट उल्टा रिग्रेसिव है। यहाँ पर ये कैसा रहेगा, थिन, तो प्रोग्रेसिव थिक था तो ये थिन रहेगा, वो फ्लेशी था तो ये रहेगा एटीन्यूएटेड। एटीन्यूएटेड का मतलब होता है पतला, तनु, ठीक है, थोड़ा थिन रहेगा ये। आगे बात करें तो यहाँ पर रिच वेस्कुलरिटी थी प्रोग्रेसिव के अंदर, तो रिग्रेसिव के अंदर पुअर वेस्कुलरिटी देखने को मिलेगी। ठीक है, आगे लिखना है इसके अंदर कि यह थोड़े समय के पश्चात और थिन होकर ग्रोथ करना बंद कर देता है। ठीक है, थोड़े समय पश्चात और थिन हो जाता है। ठीक है, जितना थिन था उतना तो है ही है, लेकिन जैसे जैसे समय जाता है या और थिन हो जाता है और ग्रोथ करना बंद कर देता है। तो जैसे हम लोगों ने बात करा है रिग्रेसिव, जो घटता चला जाए तो धीरे धीरे घटता हुआ और थिन हो जाता है और पतला हो जाता है और ग्रोथ बंद कर देता है। और वो कैसा कर रहा था, वो ग्रेजुअली साइज में इंक्रीज हो रहा था। ठीक है, तो जस्ट अपोजिट है, thick, thin, fleshy, attenuated, rich vascularity, poor vascularity, gradually increase in size. और ये कैसा रहता है, थोड़े समय के पश्चात और थिन होकर ग्रोथ करना बंद कर देता है। आगे देखिए नेक्स्ट है पार्ट ऑफ Pterygium. ठीक है, तो Pterygium के तीन पार्ट होते हैं, ठीक है, हेड, नेक और बॉडी। ठीक है, जो वहाँ पर ट्रायंगुलर शेप्ड फोल्ड बन रहा है कंजक्टिवा का, उसके तीन पार्ट होते हैं, हेड, नेक और बॉडी। जो हेड होता है वो कौन सा पार्ट होता है, part present on the cornea. ठीक है, ये कौन सा पार्ट है, कॉर्नियल पार्ट एक तरह से। बात करें नेक, नेक कौन सा पार्ट है, लिम्बल पार्ट है। ठीक है, और जो बॉडी है वो स्क्लेरल पार्ट है। ठीक है, यहाँ क्या बता रहा हूँ मैं कि Pterygium तीन प्रकार का होता है, हेड, नेक, बॉडी, हेड जो होता है कॉर्नियल पार्ट होता है, part present on the cornea, neck जो होता है लिम्बल पार्ट होता है और जो बॉडी होती है वो स्क्लेरल पार्ट होता है। नेक्स्ट देखते हैं Pterygium का ट्रीटमेंट। बहुत ही आसान ट्रीटमेंट है। सबसे पहले लिखना है आपको कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट, ठीक है। तो प्रारंभिक चिकित्सा क्या करेंगे, तो इसके अंदर लिखना है आपको कि यह एक प्रकार की बेनाइन ग्रोथ है, सामान्यतः इसकी सर्जरी नहीं करते, लेकिन यदि यह प्यूपिल को कवर करता है अथवा विजन ऑब्स्ट्रक्शन करता है तो सर्जरी की जाती है। तो भाई यहाँ समझा रहे हैं कि भैया एक तरह की बेनाइन ग्रोथ है, ठीक है, सर्जरी नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, ठीक है, नॉर्मल सी एक बेनाइन ग्रोथ है जिसके अंदर सर्जरी नहीं करते। लेकिन यदि यह प्यूपिल मार्जिन को कवर कर देता है, विजन को ऑब्स्ट्रक्ट करता है, देखने में प्रॉब्लम करता है, तो क्या करेंगे, फिर इसकी सर्जरी करते हैं। लेकिन यदि प्यूपिल को यह कवर नहीं कर रहा है और विजन ऑब्स्ट्रक्शन नहीं कर रहा है तो इसकी सर्जरी सामान्य तौर पर नहीं की जाती, ठीक है। कुछ व्यक्ति कॉस्मेटिक सर्जरी के तौर पर भी इसको करवा सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए सर्जरी कौन सी करेंगे भाई, अब सर्जरी तो करेंगे लेकिन कौन सी करेंगे, तो Pterygium को सर्जरी के द्वारा हटाया तो जा सकता है लेकिन इसके रिकरेंस के चांसेस रहते हैं। तो भाई सर्जरी के द्वारा इसको हटा तो सकते हैं लेकिन रिकरेंस मतलब वापस होने की संभावना इसकी ज़्यादा रहती है। तो भाई ऐसे में क्या किया जाए, तो अभी मोस्ट कॉमन जो सर्जरी चल रही है उसके उसको पढ़ लेते हैं अपन। तो मोस्ट कॉमन सर्जरी इसके अंदर आती है कंजक्टाइवल ऑटोग्राफ्टिंग, ठीक है। इसके रिकरेंस के चांसेस रहते हैं लेकिन थोड़े कम रहते हैं। बाकी बहुत सारी सर्जरी होती है, ज़्यादा मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ आपको, सिलेक्टेड जो मैटर है वही हम पढ़ेंगे। तो यहाँ पर मोस्ट कॉमन यूज होता है कंजक्टाइवल ऑटोग्राफ्टिंग, ठीक है। इसको समझाता हूँ होता क्या है। देखो इसके अंदर लिखना है कि यह सर्जिकल टेक्निक है जो मोस्ट इफेक्टिव एंड सेफ है, ठीक है। सर्जिकल टेक्निक है सामने दिख रहा है और कैसी है, मोस्ट इफेक्टिव है और सेफ है, ठीक है, प्रभावशील है और सुरक्षित है। आगे देखें तो इसमें Pterygium रिमूव करते हैं, साथ साथ सम पार्ट ऑफ कंजक्टिवा को भी रिमूव करते हैं जो स्क्लेरा के ऊपर प्रेजेंट होता है। तो भाई इसके अंदर जो Pterygium बना है, जो ट्रायंगुलर फोल्ड बना है, उसको तो रिमूव करते हैं, थोड़ा सा पार्ट स्क्लेरा के ऊपर जो कंजक्टिवा रहती है उसका भी अपन क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं, ताकि रिकरेंस के चांसेस थोड़े कम हो जाए, ठीक है। अब रिमूव्ड कंजक्टिवा की जगह सर्जन अनदर टिश्यू को स्क्लेरा पर ग्राफ्ट कर देता है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं अपन, कंजक्टिवल ऑटोग्राफ्टिंग, ठीक है। क्योंकि कंजक्टिवा जहां से रिमूव किया है वहां पर क्या कर देते हैं, स्क्लेरा के जस्ट ऊपर सर्जन कुछ अनदर टिश्यू को लगा देते हैं। अब कौन से टिश्यू यूज करते हैं, कैसा क्या है, इतना डीप नहीं जाना, बस ऐसा लिख देना है कि अनदर टिश्यू को वहां पर ग्राफ्ट कर देते हैं। टिश्यू ग्राफ्टिंग के लिए सूचर्स या फिर टिश्यू एडेसिव का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर जो ग्राफ्ट लगा रहे हैं अपन अनदर टिश्यू का स्क्लेरा के वहाँ पर जहाँ से कंजक्टा कंजक्टिवा रिमूव करी है, तो वहाँ पर अपन सूचर के द्वारा भी उसको लगा सकते हैं या फिर टिश्यू एडेसिव का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर फिब्रिनल ग्लू यूज़ होता है, साइनो एक्रेलाइट यूज़ होता है, तो इतना डिटेल में नहीं जाना है, बस आपको लिख देना है कि टिश्यू एडेसिव यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर सर्जरी के अंदर क्या करना है आपको, कंजे कंजक्टाइवल ऑटोग्राफ्टिंग यूज़ करना है। तो इस तरह से आपका ट्रीटमेंट भी बड़ी आसानी से क्लियर हो जाएगा और इस तरह से आपका Pterygium कंप्लीट हो जाएगा।
तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। यदि आप मास्टरमाइंड चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो का अपडेट आपको मिलती रहे। Thank you.